दोस्तों, mid-90s के चलते जब एक्शन फिल्में वापसी कर रहे थे तो आतिश और मोहरा इस जॉनर के मिसाल रही, क्योंकि ये उस जमाने के हिसाब से टेक्निकली सुपीरियर फिल्में थी। और जरूर इस जॉनर के लीडर रहे फिल्म आतिश के निर्देशक संजय गुप्ता, जो हांगकांग और कोरियन पिक्चरों के बड़े फैन रहे और इनसे काफी प्रभावित भी। मतलब 1994 की रिलीज आतिश एक Hong Kong film a better tomorrow की कॉपी है। इसमें कई सीन्स हैं जो डायरेक्टली उठाए गए। फिर भी अगर आप उस समय मुझ जैसे टीनेजर थे, 13-14 साल के हिंदी फिल्म के फैन, खासकर एक्शन फिल्मों के, तो आतिश से बड़ी कोई फिल्म नहीं थी। हीरो से लेके विलन्स तक एक बड़ी कास्ट, बहुत slick action scenes, hit गाने, वही टर्मिनेटर से इंस्पायर्ड बैकग्राउंड म्यूजिक जो मोहरा और द गैम्बलर जैसे फिल्मों में सुनाई दी, as well as a theme song from the Hollywood film 1492 Conquest of Paradise by the group Vangelis, जो 97 की फिल्म कोयला की भी थीम म्यूजिक थी। और इन सारे एलिमेंट्स को जोड़ती है फिल्म के ड्रामेटिक थीम्स, जो बिल्कुल Hindi cinema के दर्शकों देखते आए थे सालों से। भाईचारा, इज्जत, बदला, कर्तव्य, ड्यूटी, रिडेम्पशन, और ये सब ना बड़े एंटरटेनिंग तरीके से फिल्म के लेखक कमलेश पांडे, रॉबिन भट्ट और सुजीत सेन और निर्देशक संजय गुप्ता ने दिखाया। इसमें यश चोपड़ा की मशहूर फिल्म दीवार के भी कुछ एलिमेंट्स हैं। तो 94 के समय आतिश के हिट होने के चांसेस काफी थे और ये वाकई में बॉक्स ऑफिस पे बेशक सफल रही। अगर आपको नहीं मालूम तो स्टोरी ये है, संजय दत्त का किरदार बाबा बचपन में अपनी मदर के एक अपराधी का कत्ल करने के बाद underworld don uncle played by Ajit उनके गैंग में शामिल हो जाता है और फिर गैंग का एक खास मेंबर बन जाता है। फिर जब उनके छोटे भाई अविनाश प्लेड बाय अतुल अग्निहोत्री बड़े होने लगते हैं तो बाबा अपनी गैंगस्टर वाली जिंदगी को छोड़ना चाहता है ताकि अविनाश का फ्यूचर सफल हो। मगर जब इंस्पेक्टर अविनाश को मालूम चल जाता है अपने बड़े भाई के बारे में तो वो उनसे नफरत करने लगते हैं। ड्रामा। बाबा 3 साल के लिए जेल जाता है और इस सब के बीच डॉन का भांजा सनी यानी कि शक्ति कपूर अपने आप को गैंग के लीडर बनने की चाह में अपने अंकल का खून करता है और फिर बाबा और अविनाश की मदर का भी। इंस्पेक्टर अविनाश सनी और गैंगस्टर कानिये के पीछे लगते हैं और क्राइम सिंडिकेट को खत्म करने की कोशिश में। जेल से छूटने के बाद जब बाबा अपने जिगरी दोस्त नवाब से मिलने जाता है तो उन्हें मालूम पड़ता है कि सनी से जुड़ने के बाद कानिये played by who else but Gulshan Grover, उसने नवाब की एक टांग काटकर उन्हें गैंग का फुट सोल्जर के बजाय एक गरीब गाड़ी साफ करने वाला बना दिया। यह देखकर बाबा कसम खाता है कि वो सनी और कानिये को मारकर अपनी मां की खून, डॉन का खून और नवाब पर हुई जुल्म का बदला लेगा।
जब 94 में आतिश रिलीज हुई तो जून का महीना था और मैं गर्मियों के छुट्टियों के लिए मुंबई से मसूरी गया था। उस समय आतिश वहां के सिनेमा घर में नहीं लगी थी, तो मैंने अपने कुछ दोस्तों के साथ इसे वीएचएस पे देखा, मार्केट से रेंट करके। बहुत अच्छी लगी हमें ये film for the action and drama and the revenge track as well as the acting of Sanjay Dutt and Aditya Pancholi, जिनकी जोड़ी ने फिल्म के पहले सीन से ही हमें तालियां मारने पर मजबूर किया कि अरे जिंदगी जीने का मजा तब है दोस्त जब मौत की उंगलियां थाम कर भागा जाए। तू शोला मैं आतिश, क्या कहता है? <laughs> और फिर वो सीन जिसमें नवाब काणिये को मारता है, ये कहकर कि आंख खोल काणिया, खोल अपनी आंख और अपनी मौत को देख काणिया। अब याद करिए कि मैं सिर्फ तेरह साल का था दोस्तों, तो ऐसे ड्रामेटिक सीन्स के चलते और फिर slick action सीन से मुझे आतिश बड़ी अच्छी लगी और इस फिल्म को मैंने कई बार देखा। इस फिल्म के अंदर मेरे हिसाब से संजय दत्त ने अपनी करियर की सबसे अच्छी परफॉर्मेंसेस में से एक दी है और इसी पिक्चर को शायद ध्यान में रखते हुए उन्हें कुछ साल बाद वास्तव में कास्ट किया गया। आदित्य पंचोली का यह भी शायद बेस्ट रोल है अलोंगसाइड सैलाब, और ये बाय फार अतुल अग्निहोत्री के सबसे क्रेडिबल परफॉर्मेंस है। आतिश में अनफॉर्चुनेटली हीरोइंस को इतना कुछ ज्यादा करने को नहीं है, मगर फिर भी रवीना टंडन और करिश्मा कपूर, इन दोनों ने ठीक काम किया है उस जमाने की स्टैंडर्ड्स के हिसाब से। ओवरऑल दोस्तों, mid-90s के लिए आतिश में वो सारे एलिमेंट्स हैं जो दर्शक देखना चाहते थे, and I was just one of them. इस फिल्म के गाने कुछ खास नहीं, मगर एक सुपर हिट थी, दिल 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 मैं तेरे प्यार में खोया, जो सुपर हिट मुकाबला और फिलिप्स टॉप टेन पे बहुत बजता था। और मुझे यह भी याद है कि फिल्म का एक गाना या मुस्तफ़ा या मुस्तफ़ा के कुछ अल्फाज को लेके कुछ रिलीजियस ग्रुप्स ने हंगामा मचाया और फिर इस गाने के बोल दोबारा गाने पड़े, या दिलरुबा या दिलरुबा चेंज करके। मगर पिक्चर ऑलरेडी रिलीज हो चुकी थी और आज भी अगर आप इस गाने को यूट्यूब पे देखोगे तो एक्टर्स या मुस्तफ़ा बोल रहे हैं मगर या दिलरुबा सुनाई देता है। तो दोस्तों, if you have any memories of watching Aatish back in the nineties, do let me know in the comment section below, और मैं जल्द ही इस सीरीज फिल्म्स I love का एक नया एपिसोड लेकर आऊंगा आपके लिए। तब तक के लिए स्टे हैप्पी, कीप स्माइलिंग, जय हिंद।